हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope you are doing great. Welcome to the daily exam analysis of RRC group D. यहाँ पे हम लोग डेली बेसिस पे ग्रुप डी का एनालिसिस करते हैं, पेपर का शिफ्ट वन, टू एंड थर्ड तीनों का करते हैं, राइट। एंड कम से कम टाइम पीरियड में आप लोग का फुल पेपर का एनालिसिस मैं आप लोग को कराता हूँ, कोई भी चीज़ को नहीं छोड़ता हूँ ताकि आप लोग का टाइम बचे। तो चलिए 18 अगस्त सेकंड शिफ्ट का पेपर हो चुका है एंड हम लोग के पास सारे क्वेश्चन आ चुका है रियल एंड ऑथेंटिक। तो चलिए हम लोग फुल पेपर का एनालिसिस करते हैं कम से कम टाइम पीरियड में। तो यहाँ पे मैं सभी चीज़ को बताता हूँ, जैसे एग्जाम का लेवल कैसा था, नंबर ऑफ क्वेश्चन कितना अटेम्प्ट किया गया स्टूडेंट के द्वारा सेकंड शिफ्ट के पेपर में, सेकंड शिफ्ट में स्टूडेंट का अटेंडेंस कितना था, इसके अलावे मैथ में, रीजनिंग में किस चैप्टर से कितना नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछा गया, जीके से सारे क्वेश्चन को मैं यहाँ पे सॉल्यूशन आप लोग को करा दूंगा जीके एंड साइंस का। तो चलिए डिस्कस करते हैं वन बाय वन करके। अगर मैं बात करूँ एग्जाम लेवल का, तो एग्जाम लेवल जिस तरह हम लोग का अठारह अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट था ना, सेम उसी तरह है, यानी ईजी टू मॉडरेट गया, बहुत ईजी नहीं था और हार्ड भी नहीं था, इजी टू मॉडरेट लेवल का आप लोग का एग्जाम था। अगर क्वेश्चन का बात करें कितना स्टूडेंट के द्वारा अटेम्प्ट किया गया, तो काफ़ी अच्छा अटेम्प्ट था। मैं आपको अटेम्प्ट बता देता हूँ, तो दो तीन तरह का स्टूडेंट का मुझे रिव्यू मिला। कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जो कि आपके कैटेगरी वाले थे, उन लोग ज़्यादा रिस्क नहीं लिया, तो उन लोग 60 प्लस जो है अटेम्प्ट किया क्वेश्चन, 61, 62, 65 इस तरीके से, मतलब 60 से लेकर 65। कुछ स्टूडेंट है जो कि जिनका अटेम्प्ट है 68, 76, 78, 81 और 87, ये है जो विदाउट रिस्क के साथ अच्छा अटेम्प्ट करके बनाए हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो कि ज़्यादा रिस्क लिए हैं, ज़्यादा रिस्क लिए हैं, वो आपका 90 प्लस भी जो है वो आपका नंबर इतना क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए हैं। तो हर तरह का क्वेश्चन आपको दिखेगा। तो ये कुछ था, तो अटेम्प्ट में अच्छा बोलूँगा। अगर 60 प्लस लड़का भी अगर कैटेगरी वाइज भी किए हैं और बिल्कुल आप रिस्क नहीं लिए हैं, यानी कि 60 प्लस करने का मतलब क्या है, जो कैटेगरी है वो रिस्क नहीं लिया है, it means जितना क्वेश्चन बनाया वो सही बनाया, तो फिर भी बहुत ही अच्छा अटेम्प्ट है, तो गुड अटेम्प्ट में मानूंगा। अगर बात करेंगे स्टूडेंट का अटेंडेंस, तो फर्स्ट शिफ्ट में हम लोग देखे थे अठारह अगस्त के फर्स्ट शिफ्ट में कि आपका 40 से लेकर 45% जो है वो हर सेंटर में अटेंडेंस था, यानी कि आधा ज़्यादा बच्चा आ ही नहीं रहा। तो अभी भी सेम कंडीशन है, अभी भी अधिकतर जो स्टूडेंट का रिप्लाई मिला कि सर आधा ज़्यादा सेंटर जो है वो सीट खाली ही था, मतलब 46 से लेकर 48, मतलब अभी भी 50% से ज़्यादा बच्चा आ ही नहीं रहा। तो एग्जाम जाइए, एग्जाम जाके देना आप लोग का, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। चलिए अब डिस्कस करते हैं हम लोग और चीज़ों के बारे में, जैसे रीजनिंग का, मैथ का, साइंस का और जीके एंड करंट अफेयर का कैसा रहा क्वेश्चन का लेवल और किस किस जगह से क्वेश्चन पूछा गया और कहाँ से टफ पूछा गया। अगर बात करते हैं रीजनिंग का, तो फिर से काफ़ी आप ज़्यादा ज़्यादा मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो, तो मैक्सिमम नंबर अटेम्प्ट आप आराम से कर सकते हो। अगर कहीं फंसेंगे तो फिर से फर्स्ट शिफ्ट की तरह 17 अगस्त और 18 अगस्त में भी आप लोग को सीटिंग अरेंजमेंट और पजल से थोड़ा टाइम टेकन वाला क्वेश्चन आ रहा है, तो आप इस दोनों को जरूर से जरूर अच्छी तरह से आप लोग देख लेना, दो चार क्वेश्चन लगा के प्रैक्टिस इसका कर लेना ताकि वहाँ पे फंसे नहीं, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन आ रहा है। मैथ का बात करेंगे तो मैथ का सिमिलरली है कि भाई तीन चार क्वेश्चन को अगर छोड़ देंगे ना, तीन चार क्वेश्चन टाइम टेकन है, उसके अलावा अधिकतर क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चन को आप आराम से बना सकते हो, डिपेंड करता है कि आप किस तरह का प्रिपरेशन आपका है और कितना प्रैक्टिस की हो। अगर आप पढ़े हो अच्छे से तो आप बहुत सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लोगे, रीजनिंग का भी और मैथ का भी, दोनों मिला के चार पांच क्वेश्चन भी आप फंसिएगा, जो कि लेंदी टाइप से रहेगा। बात करते हैं साइंस में। साइंस में अभी वो वही चल रहा है। सबसे पहली बात, आपको जो भी क्वेश्चन पूछ रहा है वो कॉन्सेप्चुअल पूछ रहा है, ऑप्शन बेसिस पे पूछ रहा है, ठीक है। दूसरा चीज, फिजिक्स में आपको न्यूमेरिकल पूछा जा रहा है। एंड अगर बात करें केमिस्ट्री में, तो केमिस्ट्री के रिएक्शन से और केमिस्ट्री के बैलेंस से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आ रहा है। इन दोनों से आप फंस सकते हो, तो यहाँ का ये दोनों क्वेश्चन आप लोग देख लेना, मैं आपको क्वेश्चन अभी दिखाऊंगा। अगर बात करेंगे जीके एंड करंट अफेयर, तो जीके में आप लोग को भाई थोड़ा बहुत हिस्ट्री से क्वेश्चन रह रहा है, थोड़ा बहुत ज्योग्राफी से क्वेश्चन रह रहा है, इको से भी पूछ रहा है, स्टेटिक जीके से अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। करंट अफेयर का बात करेंगे तो लगभग छः से सात क्वेश्चन पूछा गया था करंट अफेयर का, जिसमें लगभग तीन से चार क्वेश्चन तो दो हज़ार बाईस का था, कुछ करंट अफेयर जो है दो हज़ार इक्कीस का भी रह रहा है, मैक्सिमम दो हज़ार बाईस का ही पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका टोटल, मैं आप लोगों को बता दिया। चलिए अब हम लोग डिस्कस करते हैं क्वेश्चन के बारे में, जैसे मैथ में जो है कहाँ कहाँ चैप्टर से कितना क्वेश्चन पूछा गया। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ बोडमास और सिंप्लीफिकेशन से, तो आपका तीन से लेकर चार क्वेश्चन था बोडमास सिंप्लीफिकेशन से, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से तीन से चार क्वेश्चन सेम चीज जो आपका फर्स्ट शिफ्ट में था, एंड नंबर सिस्टम से भी तीन क्वेश्चन और डीआई से भी तीन क्वेश्चन। तो ये कुछ आपका तीन चार चैप्टर है मैथ का, जहां से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। अगर बात करेंगे दो नंबर वाला क्वेश्चन, तो प्रॉफिट लॉस हो गया, speed time distance, age problem, mensuration, geometry, इन सबसे दो दो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। वन वन नंबर का वाला क्वेश्चन चैप्टर बात करें तो अलजेब्रा से एक क्वेश्चन, परसेंटेज से एक, ट्रिगो से एक, एच सी एफ एल सी एम से एक, टाइम एंड वर्क से एक, मीन मीडियम मोडियम मोड से एक और एवरेज से एक, इन सभी चैप्टर से एक एक क्वेश्चन यहाँ से पूछ रहा है, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन में यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ये आपका रियल ऑथेंटिक है, तो आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप आरआरसी ग्रुप डी के डेली बेसिस पे आप लोग को कम टाइम में ऑथेंटिक आपको सारा डाटा चाहिए तो। रीजनिंग का बात करते हैं। अगर मैं रीजनिंग का बात करूंगा तो सीटिंग अरेंजमेंट फिर से देखो, अगर फंसने वाला क्वेश्चन है तो या तो सीटिंग अरेंजमेंट में फंस सकते हैं टाइम टेकन, या फिर पजल में रीजनिंग का अगर मैं बात करता हूं तो, ठीक है। जैसे मैंने कहा मैथ में जिस तरह का मैंने तीन चार बताया, रीजनिंग में इन दोनों को अच्छा कर लीजिएगा, अदरवाइज कहीं से भी आप फंसेगा नहीं। और यहाँ से मैक्सिमम नंबर क्वेश्चन पूछ ही रहा है, आप देखें सीटिंग अरेंजमेंट से चार और पजल से तीन, कोडिंग डिकोडिंग से तीन पूछा जा रहा है, नंबर सीरीज से आपका तीन, सिलोगिज्म से दो तीन, स्टेटमेंट कंक्लूजन से दो तीन, ये भी थोड़ा सा अच्छा से देख लीजिएगा, स्टेटमेंट कंक्लूजन फंस सकते हैं, मतलब आप बना के आइएगा, आपको लगेगा सही है लेकिन गलत भी हो सकता है, ठीक है। अल्फाबेटिकल सीरीज इजी पूछा जाता है दो, डायरेक्शन से इजी दो, इनइक्वलिटी से आपका एक दो क्वेश्चन पूछ रहा है, मैथमेटिकल ऑपरेशन से एक दो, क्लॉक से इस बार पूछा गया है, पिछला शिफ्ट में जो है क्लॉक नहीं था, ठीक है, इस शिफ्ट में क्लॉक से पूछा जा रहा क्वेश्चन, तो क्लॉक देख लीजिएगा। एंड वेन डायग्राम से भी एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो क्लॉक ये न्यू इंक्लूड हुआ है जो फर्स्ट शिफ्ट में नहीं पूछा गया था, तो इसको भी देख लीजिएगा, दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है। चलिए अब मैं क्वेश्चन आप लोगों को दिखाता हूँ कौन कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। जैसे अगर मैं बात करूँ फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ से, खीरे का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट जो है दो हज़ार बाईस में कौन किया है, ठीक है, तो वो इंडिया सबसे ज़्यादा किया है। फिर पूछा गया किस राज्य में दो हज़ार बाईस में पंचायत राज व्यवस्था नहीं है, दो हज़ार बाईस तक अभी तक पंचायत राज व्यवस्था कौन सा राज्य तक नहीं पहुंचा है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा नागालैंड, वहां तक नहीं पहुंचा। ऑप्शन में त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश और मेघालय भी था।
आगे पूछा गया था आपसे सेवेंटी फिफ्थ संतोष ट्रॉफी जो फुटबॉल हुआ था वो कौन जीता, कौन सा राज्य जीता, तो केरला जीता, ये पूछा गया था। फिर कॉम्बिनेशन रिएक्शन का कुछ एग्जाम्पल पूछा गया था, जैसे आपको पता है वाटर जो बनता है हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन से मिलकर बनता है एच टू ओ, ठीक है, तो उसी तो ये क्या है कॉम्बिनेशन है, तो इस तरह का आपको एग्जाम्पल पूछा गया था। फिर कॉस्टिक सोडा जो होता है वो कहाँ यूज नहीं किया जाता है, आपको ऑप्शन दिया गया था पेपर और पल्प इंडस्ट्री में, या फैब्रिक इंडस्ट्री में, या अमोनिया बनाने में, या डिटर्जेंट में। तो आपको पता होना चाहिए अमोनिया बनाने में हम लोग जो है कास्टिक सोडा का यूज नहीं करते, तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। फिर क्वेश्चन पूछा गया था कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से जो वाटर बनाते हैं एच टू बनाते हैं, कौन सा रिएक्शन है, देखो कॉम्बिनेशन रिएक्शन, तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन से आपसे दो पूछा गया था, फोर्थ नंबर और सिक्स नंबर भी दे सकते हो, ठीक है। आगे क्वेश्चन पूछा गया chemical name of calcium sulphate dihydrate, तो आपको पता है ये बेसिकली जिप्सम को बोलते हैं, सी एस फोर आपका टू एच टू ओ, ये इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन में आप लोगों से बात करता हूँ। जैसे मेडलीफ का जो पीरियोडिक टेबल होता है इसमें एलिमेंट को सजाया, सजाया गया है, वर्गीकृत किया गया है किस प्रकार से, एटॉमिक नंबर या एटॉमिक मास, तो ये एटॉमिक मास से था, इससे फर्स्ट वाले क्वेश्चन से एटॉमिक नंबर से क्वेश्चन पूछा गया था, तो पीरियोडिक टेबल से हंड्रेड परसेंट हर बार देखने को मिल रहा क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। फिर आ जाते हैं फोकल लाइट से भी काफी क्वेश्चन पूछ रहा है, जैसे फोकल लेंथ पॉजिटिव होता किसका, इस तरह आपको ऑप्शन था convex lens, convex mirror, convex lens, concave mirror, mirror और लेंस से बीच में था, तो कनके कन्वेक्स लेंस और कन्वेक्स मिरर दोनों में जो है फोकल लेंथ उसका पॉजिटिव होता है, धनात्मक होता है, ठीक है। आगे पूछा गया था मैग्निफिकेशन जो लेंस है वो बेसिकली क्या होता है। अब देखो मैग्निफिकेशन लेंस का भी होता है, मैग्निफिकेशन मिरर का भी होता है। मिरर का जो आपको है वो आपका माइनस you by we होता है, एंड लेंस का बात करेंगे तो we by you. तो लेंस का पूछा गया था तो ये करेक्ट आंसर we by. अच्छा वी क्या होता है, वी होता है आपका इमेज का डिस्टेंस और यू होता है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। चलिए बात करते हैं इलेवेंथ नंबर, मटेरियल का रेजिस्टिविटी दिया गया था, तो बोला गया कि मटेरियल को अगर चार भाग में डिवाइड कर दे तो रेजिस्टिविटी घटेगा बढ़ेगा क्या होगा क्या नहीं होगा। देखो रेजिस्टिविटी जो है ना मटेरियल पे डिपेंड करता है। अब मटेरियल को अगर मैं चार भाग में डिवाइड कर दूँ, स्टील तो स्टील ही रहेगा, आयरन तो आयरन ही रहेगा, तो फर्क पड़ने वाला नहीं है, तो इसका रो का रो ही रहेगा, रेजिस्टिविटी को रो से दिखाते हैं। अगर यहाँ पे रेजिस्टेंस का था तो वो भले जो है वो डिवाइड वगैरह करने से कुछ डिफरेंस हो सकता था, लेकिन रेजिस्टिविटी जो है वो डिफरेंस नहीं करेगा, जिसको रो से दिखाते हैं, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, शांति जो स्वरूप भटनागर पुरस्कार है वो किसने जीता, तो इसके क्वेश्चन पूछा गया था, आंसर मुझे नहीं पता, आप बताइएगा। अगर बात करो थर्टीन नंबर में तो चार आर होता है, क्या क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, रिफ्यूज, रिपर्पस, रिसाइकल, रीयूज, इसके बाद रिड्यूज, तो ये सब होता है पाँच, चार आर, पाँच आर में। एक बोला था कि पांच आर के ग्रुप में कौन नहीं आता, तो रीइंफोर्स नहीं आता, ठीक है, तो यहाँ पे रीइंफोर्स जो है वो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया नॉन बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक क्या होता है। भाई जो और नॉन बायोडिग्रेडेबल जो डिग्रेड ही नहीं करता, हम लोग प्लास्टिक से क्यों अभी बच रहे हैं, बैन क्यों किया जा रहा है, उसको ज़्यादा यूज नहीं करके वो बायोडिग्रेड नहीं होता है, मतलब जब बायो जल जाता है तो मिट्टी उसको सड़ा नहीं पाता है, और वो एनिमल अगर खाता है तो एनिमल खाने से उसका मौत भी होता है, ठीक है। मछली वगैरह भी पानी में रहने वाले जीव भी मरते हैं तो एनिमल उससे मरता है, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर पूछा गया था कि मेलबरी जो और शीशम है वो कौन सा जंगल में पाया जाता है, तो पतझड़ जंगल में पाए जाने वाले सभी पेड़ होते हैं। आगे क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, पूछा गया था कि रेजिस्टेंस, देखो रेजिस्टेंस हर बार क्वेश्चन रहा है, रेजिस्टेंस लाइट वगैरह से, तो ध्यान देना इस चैप्टर को, लाइट का रेजिस्टेंस वगैरह का, ठीक है। रेजिस्टेंस को अगर पैरेलल में कनेक्ट कर दिया जाए तो इनमें से कौन सा सही होगा, तो यहाँ से आप लोग को देखना, तो इससे क्या होगा आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ता है। एरिया ऑफ क्या होगा क्रॉस सेक्शन, ये क्यों होता है, resistance equal to resistivity into आपका पी अपन ए हो जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग आप लोग को पता होना चाहिए कि अगर मेरा पैरेलल में जोड़ेंगे तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इसमें इंक्रीज कर जाता है। फिर कहा गया था एक कॉइल दिया गया था, उसका छः टर्न है, अगर एक सिंगल टर्न की तुलना में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, मतलब सिंगल टर्न की तुलना में कितना मैग्नेटिक प्रोड्यूस करेगा अगर एक कॉइल में छह टर्न है, ठीक है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर आप खुद दीजिएगा। अगर बात करें तारे, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ठीक है, अपवर्तन के चलते टिमटिमाता है, रिफ्रैक्शन के चलते। अगर बात करेंगे 2022 में सीएजी, ये नियंत्रक, सीएजी मतलब होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट, उसका महालेखक परीक्षक कौन बना है, न्यू जो बना है, तो ये आपका सोनाली सिंह बना है, ठीक है। बात करेंगे twenty fifth chief election commissioner of India कौन है, तो राजीव कुमार है, इनके इससे क्वेश्चन पूछा गया। आर्टिकल से क्वेश्चन पूछा गया था कि पर्सनल लाइफ जो आपका स्वतंत्रता, व्यक्तिगत स्वतंत्रता होता है, ठीक है, वो किसके, किस आर्टिकल के तहत आता है, वो आता है आर्टिकल 21 के तहत, ठीक है, यानी कि स्वतंत्रता, पर्सनल लाइबिलिटी, ठीक है, लाइबिलिटी। आगे बढ़ते हैं, फिर से देखो, इससे पहले भी एक आपको माइंड का जो है फिगर बना दिया गया था और पूछा गया था कि स्पिनल कॉर्ड कौन सा फिगर में आता है। इस बारी जो है आपको फिर से इस तरह फिगर बनाया गया था और दो ऑप्शन, इस तरह ढेर सारा ऑप्शन था दिया गया, जैसे यूरिन, यूरिन जो होता है मूत्र, उसका फॉर्मेशन, यूरिन फॉर्मेशन और यूरिन कलेक्शन, मतलब कहाँ पे है, तो वन टू इस तरह करके आपको पार्ट दे देगा, वन टू थ्री फोर करके दे देगा और आपसे पूछेगा कि यूरिन फॉर्मेशन कहाँ होता है या फिर यूरिन कलेक्शन कहाँ होता है, इस तरह का क्वेश्चन था। तो फिगर वाले हर बार क्वेश्चन पूछ रहा क्वेश्चन, कभी दिमाग का, कभी हार्ट का दे देगा, ब्लड सर्कुलेशन का दे देगा, टीथ का दे देगा, ठीक है, इस सभी का, माइंड का दे देगा, तो ये सब थोड़ा देख लीजिएगा। फिर पूछा गया था कि एमपी में, मध्य प्रदेश में पहला कमर्शियल बायोमास हाइड्रोजन प्लांट कहाँ खोला गया है, तो आपका खंडवा में खोला गया है। सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव धातु कौन सा होता है एलिमेंट, तो आपका सीजियम हो जाएगा। राज्य भाषा अधिनियम कब लागू किया गया है इंडिया में, तो आपका 1963 में लागू किया गया है। इनमें से कौन सा गलत है, इस तरह दिया गया था, जैसे आपका होता है हाइड्रोट्रोजिम, हाइड्रो, हाइड्रोट्रोजिम, ट्रोपिज्म, एक होता है आपका जियोट्रोपिज्म। इसमें क्या होता है, जैसे हाइड्रो, हाइड्रो मीन्स होता है वाटर, और ट्रोपिज्म मतलब क्या होता है कि पेड़ पौधा हम लोग लगाते हैं ना, तो जिधर पानी रहता है ना उधर वो खींचे चला जाता है, आप देखिएगा उधर मुड़ेगा, या फिर जिधर लाइट आता है उधर लाइट जाता है। तो यहाँ दिया गया था हाइड्रोट्रोपिज्म, इसका मतलब तो सही होता है plant grow towards water, water की तरफ, क्योंकि हाइड्रो मीन्स पानी होता है, तो पानी की ओर वो मुड़ता है। आप देखिएगा मान लो इस तरह करके पेड़ उड़ रहा है, ठीक है, इधर आपका जड़ है और इधर आपका यहाँ से क्या है इस तरह करके पत्ता वगैरह, पत्ता वगैरह, ठीक है। तो आप देखिएगा एक टाइम पीरियड के बाद अगर मान लो इधर लाइट है ना, तो क्या होता है कि ये पेड़ जो है ना कुछ इस तरह करके मुड़ जाएगा, पत्ता वगैरह इधर ही जाने लगेगा, सब पत्ता इधर ही मुड़ जाएगा, ठीक है। तो इसको बोला जाता है। तो ये हाइड्रो लाइट वाला होता है, लेकिन यहाँ बोला गया था हाइड्रो मीन्स वाटर, तो उस तरह जड़ भी इधर मुड़ जाएगा। अगर पानी इधर से सोर्स है ना, कहीं वाटर का सोर्स है, तो वाटर की ओर ही मेरा जड़ जो सारे जड़ इधर आ जाएगा, तो ये सही होता है। लेकिन जियोट्रोपिज्म नहीं होता। ये बोला गया था पोलन जो है वो आपका ग्रो होता है टुवर्ड्स the oval, ये आपका गलत है, तो इसका ये गलत हो जाएगा आंसर, गलत बोला गया था। फिर आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है, हैदराबाद एक लिबर्टी फेस्टिवल हुआ था, उसमें चीफ गेस्ट देश कौन सा था? इसमें आपका चाइना था, यूनाइटेड किंगडम वगैरह था, ठीक है, और, और कुछ ऑप्शन था। करेक्ट आंसर शायद यूके होगा, लेकिन मुझे कंफर्म नहीं पता, तो आप लोग खुद इस चीज़ के बारे में देख लेना। मतलब करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा गया था। फिर आपसे बौद्ध धर्म से क्वेश्चन था। फिर डायस्टोल के समय हार्ट कैसा होता है, स्टॉल डायस्टोल धड़कता है ना, उस टाइम पीरियड में जो है हार्ट वो कैसा होता है, क्या ब्लड जो मेरा इंटर करता है वेंट्रिकल में या फिर ओराटा में, ये आपसे पूछा गया था, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर मुगल जो है पहला मॉडर्न सिटी कौन सा बनाया था, फतेहपुर सीकरी बनाया था। फिर नीति आयोग के अनुसार सबसे गरीब राज्य कौन सा है, तो जितना ऑप्शन था उस बेसिस पे बिहार करेक्ट उसका आंसर हो जाएगा। किसने बैडमिंटन चैंपियनशिप बर्गेमो में सिविल मेडल जीता था, तो ये पीवी सिंधु हो जाएगा। अभी करंट का जो है वो नहीं बात कर रहा, कॉमनवेल्थ कॉमनवेल्थ गेम चल रहा है उसका नहीं बात कर रहा है, ये दूसरा बोल रहा है। फिर बात करेंगे ओरल, आपका यहाँ पे पूछा गया था कि ओरल जो पिल होता है, ओरल कॉन्ट्रासेप्चुअल पिल, ये बेसिकली ये होता है गर्भ निरोधक गोली, ये क्या करती है, ये फर्टिलाइजेशन को रोकती है और ओवुलेशन को भी रोकती है, ठीक है, ये काम होता है। फिर पूछा गया था राजा राम मोहन राय जो है वो किस चीज़ का स्थापना किया था, आप देखोगे अठारह शिफ्ट में, अठारह के फर्स्ट शिफ्ट में भी राजा राम मोहन से एक क्वेश्चन था, और आपको एक जो ये था गर्भ निरोधक गोली, इससे भी क्वेश्चन था आपके सत्रह शिफ्ट के थर्ड और फर्स्ट दोनों में रहा था। तो हर बार रिपीट कर रहा क्वेश्चन ये, तो बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट भी होता है, इसलिए पेपर देखना जरूरी होता है। तो ये आत्म आत्मीय राय अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन के अनुसार ये सही होगा। फिर आपसे एक पूछा गया था क्रोमोसोम से, जैसे क्रोमोसोम से ऐसा होता है कि टू एन इक्वल टू कभी कभी सिक्स रहता है, टू एन इक्वल टू आपका छत्तीस रहता है, टू एन इक्वल टू चौबीस रहता है। तो यहाँ पूछा गया था टू एन इक्वल टू अठारह, तो बताइए ऑटोसोम कितना इसका होगा, ठीक है। सेक्स हार्मोन से क्वेश्चन पूछ सकता है, तो यहाँ से क्वेश्चन था। और डिस्कस करते हैं, जैसे आपसे पूछा गया था कीटोन फैमिली, देखो अभी तक जो है आपको कार्बन से और उसके कंपाउंड से क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। केमिस्ट्री का काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर है, अब क्वेश्चन पूछने स्टार्ट किया है, इस बार तीन क्वेश्चन इसे पूछा गया है इस शिफ्ट में। तो अब आप कार्बन एंड इस कंपाउंड का भी चैप्टर को अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। कार्बन and its compound. यहाँ से क्वेश्चन आप पूछना स्टार्ट किया गया है। तो यहाँ देखो कीटोन फैमिली का पहला और दूसरा कंपाउंड आपसे पूछा गया था, तो आंसर आपका ये होगा। अगर बात करेंगे इस तरह क्वेश्चन था, इनमें से कौन एक जैसा प्रॉपर्टी वाला है, तो यहाँ पे आप ध्यान दोगे तो आपका जो अगर बात करेंगे C N H two N plus two, इसको फॉलो कर रहा है कौन, ए वाला। क्यों, देखिए यहाँ पे एन के जगह में थ्री अगर पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी थ्री एच, तीन पुट करेंगे एन के जगह में तो तीन दूनी छः दो आठ, तो एच एट हो गया, ठीक है। उसी तरह अगर मैं बात करेंगे इसका तो एन के जगह फाइव पुट करके देखो यहीं पे सी हो जाएगा क्या, सी फाइव, और एच एन के जगह फिर फाइव, पाँच दूनी के दस दो बारह, तो एच एट, तो ये पूरी तरह से फॉलो करते हुए जा रहा है। मतलब यहाँ पे कितना, पाँच दूनी दस दो बारह, तो बारह आ जाएगा। उस तरह छः चार पुट करेंगे दस हो जाएगा, छः पुट करेंगे चौदह हो जाएगा। तो पहला जो है सही प्रॉपर्टी वाला है, तो इसका ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था। जो भी मैंने क्वेश्चन बताया वो रियल ऑथेंटिक लगता है। और अगर आपको कम टाइम में सारे चीज़ के बारे में पता करना, जैसे आपने देखा मैथ का, रीजनिंग का, किस किस चैप्टर से कितना क्वेश्चन पूछा गया, जीके से कैसा क्वेश्चन था उसका आंसर वगैरह मैं बता दिया, राइट। आपको पता चल गया साइंस सेक्शन से कैसा लेवल कैसा था, अटेंडेंस कितना था। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि कम टाइम में आप रियल एंड ऑथेंटिक सारे क्वेश्चन को पता कर पाए, लेवल आप लोग को पता चले और आप लोग का टाइम बचे। मिलते हैं आप लोग नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all.